नि मैं सुनदानी सुनदानी किसे दियां? इंस्टा पिशा उटाउट करे जॉन सिना नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है प्रशान चौकीन और आप देख रहे हैं प्रशान चौकीन शो आसिम रियास चौधरी बिग बॉस 13 का एक ऐसा नाम जिन्होंने अपने अंदाज से लोगों के दिलों पर कबजासा कर लिया है आसिम रियास चौधरी जिन्होंने बिग बॉस 13 में अपना एक ऐसा लोहा जमवाया कि लोग उन्हें आज भी पब्लिक विनर के नाम से जानती है बिग बॉस 13 से निकलने के बाद वो लगातार म्यूजिक वीडियो कर रहे थे कभी जैकलीन के साथ कभी अपना खुद का वीडियो निकाल रहे थे तो इनी के चलते चलते एक नया वीडियो आ गया है आसिम रियास का रैप वीडियो जो उनके ही यूट्यूब चैनल पर लॉंच हुआ है जिसका नाम है स्काई हाई जी हाँ कुछ तेर पहले वीडियो को रिलीज कर दिया गया रैप को रिलीज कर दिया गया मैं उसे देख कर आया हूँ आसिम रियास ने इसमें कैसा काम किया है आईए जानते हैं दोस्तों बिल्ट इन पेन आने के बाद आसिम रियास से एक्स्पेकेशन बहुत जाला बढ़ गई थी क्योंकि बिल्ट इन पेन में जो सोनी लेबल के द्वारा लॉंच हुआ था काफी अच्छा उन्होंने रैप किया था इसके बाद उनके फैंस और रैपिंग के फैंस सोच रहे थे कि आसिम रियास अब क्या लेकर आएंगे और आसिम रियास ने उनको बिल्कुल निराश नहीं किया है जो स्काइ हाई जो उनका एक नया रैप आया है उसमें अगर आप रैपिंग के स्किल्स को रेट करो तो मैं उसे rate करूँगा 5 on 5 जी हाँ built in paint से भी बहतर मुझे लगा है आसिम रियास का sky high इसमें feature कर रही है हिमानशी खुराना जिनको उन्होंने पंजाब की रानी कहकर संभोधित किया है तो कुछ प्यार के शणवीस में आपको देखने को मिलेंगे दोस्तों आसिम रियास चौधरी का जब भी कोई न कोई update आती है तो लोग हरकत में आ जाते हैं चाहे वो सोशल मीडिया पे हो चाहे उनके fans हो तो बहुत जादा उनका craze बना हुआ है इसी craze को उन्होंने अपने शब्दों में कहा है जिन्होंने ये भी कहा है कि मुझे shout out करता है जौन सिना और उन्होंने अपने haters को कहा है कि haters आप मुझे आप कुछ smile क्यों नहीं करते हैं ये वो इस rap में कहते हुए नजर आ रहे हैं तो अपनी ही कहानी अपनी ही जबानी कहते हुए नजर आ रहे हैं आसिम रियास sky high में, क्या आपने देखा ये rap आपको कैसे लगा, कॉमेंट करके बताईएगा, और इस चैनल को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि और भी ऐसे reviews मैं आपके सामने लाता रहूँ तो दोस्तों, आप देखिए आसे मरिया सब्सक्राइब आप, जब तक के लिए शुक्रिया अल्विदा, थैंक यू